नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग भारत के महत्वपूर्ण ऐतिहासिक व्यक्तित्व पे क्विज करेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में किन्हें शुक्ला ध्वज भी कहा जाता है? तो वीर चिल्ला राय को शुक्ला ध्वज भी कहा जाता है। इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए आप लोग। हाल ही में प्रधानमंत्री ने वीर चिल्ला राय, जिन्हें शुक्ला ध्वज भी कहा जाता है, को श्रद्धांजलि अर्पित की। वीर चिल्ला राय 1510 से 1571 ईस्वी असम की कोच राजवंश की एक सेनापति थे और अपने बड़े भाई नरनारायण के साम्राज्य विस्तार में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वह कोच राजवंश के संस्थापक शासक महाराजा विश्व सिंह के पुत्र थे। असम सरकार वीर चिल्ला राय पुरस्कार प्रदान करती है, जो बहादुर व्यक्तियों के प्रदान किया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिवाजी के जल सेना के प्रमुख का नाम क्या था? तो वे थे कान्होजी आंग्रे। तो दोस्त, इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखेंगे अभी। हाल ही में छत्रपति शिवाजी के जयंती मनाई गई। शाहजी भोसले और जीजाबाई के घर शिवनेर में जन्मे शिवाजी को वर्ष सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में अपने पिता से पूना की जागीर विरासत में मिली। अपनी सैन्य रणनीति के माध्यम से शिवाजी ने दक्कन और पश्चिमी भारत के भूमि का अधिग्रहण किया। वर्ष सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में शिवाजी को मराठों का राजा घोषित किया गया। उन्होंने एक मजबूत सेना और नौसेना की स्थापना की। भारतीय नौसेना की पश्चिमी कमान का नाम आईएनएस आंग्रे है, जिसे शिवाजी की जल, जल सेना के प्रमुख कान्होजी आंग्रे के नाम पे रखा गया है। शिवाजी को गुरिल्ला युद्ध का मास्टर भी माना जाता था। सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी? तो ये थे महर्षि दयानंद सरस्वती। तो आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। दयानंद सरस्वती एक दार्शनिक, एक समाज सुधारक और आर्य समाज के संस्थापक थे। उनके गुरु स्वामी बिरजानंद थे। उन्होंने वेदों की पुनः सुधारात्मक शिक्षाओं का लक्ष्य रखा। उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की। उन्होंने पुरुषों और महिलाओं के लिए शिक्षा और सम्मान अधिकारों को प्रोत्साहित किया। उन्होंने जाति व्यवस्था, अंधविश्वास और पशु बलि की निंदा की। पहला डीएवी हाई स्कूल लाहौर में स्थापित किया गया, जो अठारह सौ छियासी में। ठीक है, डीएवी क्या होता है? दयानंद एंग्लो विद्यालय। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मीराबाई निम्नलिखित में से किसकी शिष्या थी? तो वो गुरु रविदास की शिष्या थी।
एक्सप्लेनेशन देख लीजिए आप लोग। गुरु रविदास भक्ति आंदोलन की एक संत, दार्शनिक, कवि, समाज सुधारक थे, जो जाति प्रथा के उन्मूलन हेतु किए गए प्रयासों के लिए जाने जाते हैं। उनका जन्म वाराणसी में लगभग तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में हुआ था। वह कबीर और गुरु नानक देव के समकालीन थे। रविदास के भक्ति गीतों को सिख ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल किया गया था। मीराबाई रविदास की शिष्या थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच आपके सामने आ चुका है। निम्नलिखित में से कौन केरल के एक समाज सुधारक और स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने नायर समुदाय के कल्याण हेतु काम करने वाली संस्था नायर सर्विस सोसाइटी एनएसएस के संस्थापक के रूप में जाना जाता है? तो वे थे, आप लोग अपना भी आंसर पहले कर लीजिए, ठीक है। वे थे मन्नथु पद्मनाभन पिल्लई। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चल रहे हैं, इसका एक्सप्लेनेशन पहले देख लेते हैं। वह केरल के एक समाज सुधारक और स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्हें नायर समुदाय के कल्याण के लिए काम करने वाली संस्था नायर सर्विस सोसाइटी के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। उन्होंने मंदिर प्रवेश से संबंधित बायकोम वर्ष उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी और गुरुवयूर सत्याग्रह वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, आप लोग इसका आंसर कीजिए। किनकी मृत्यु के बाद उन्हें गरीब नवाज, गरीबों का हितैषी की संज्ञा दी गई? तो वो थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर इसका एक्सप्लेनेशन पहले देख लीजिए। प्रधानमंत्री ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर आठ सौ नौवे उर्स समारोह के दौरान चादर प्रेषित किया। वह एक फारसी सूफी संत थे जिन्होंने दक्षिण एशिया में चिश्ती सिलसिले की स्थापना की और इस्लामी सूफी रहस्यवाद के प्रसार में योगदान दिया। उनकी मृत्यु के बाद से उन्हें गरीब नवाज के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो आप अपना आंसर कमेंट में जरूर दें। हेलेना पेट्रोवना ब्लावात्स्की और हेनरी स्टील ओल्कर, यह है आपका सही जवाब। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? तो वे थे हमारे देवेंद्रनाथ ठाकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चल रहे हैं दोस्त, आ गया है अपना क्वेश्चन, आप लोग आंसर करिए। चित्तरंजन दास को किस अन्य नाम से देश पुकारता है? तो देश बंधु चित्तरंजन दास।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, आ गया है स्क्रीन पे, अकाल तख्त की स्थापना किस सिख गुरु ने की थी? तो वो थे गुरु हरगोबिंद। तो आपका यहीं पे समाप्त होता है ये क्विज। आप लोग बने रहिएगा, नेक्स्ट क्विज लेके आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। सीताराम, दुआ सलाम।